नमस्कार, दूरदर्शन हिमाचल देख रहे सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत। मैं हूं आपके साथ हेमलता शर्मा। सर्दियां चल रही हैं और सर्दियां अपने साथ केवल ठंड ही नहीं बल्कि अपने साथ वायरल फ्लू भी लेकर के आती हैं। पहाड़ों में मैदानी इलाकों के मुकाबले सर्दियां कुछ ज़्यादा टिकती हैं, तो ऐसे में सर्दियों में आपको भी टिके रहने के लिए पुख्ता जानकारी की दरकार रहती है। और जब बात सेहत की हो तो डॉक्टर से बेहतर विकल्प कोई नहीं हो सकता। और जब जानकार के रूप में हमारे साथ खुद मौजूद हों डॉक्टर अर्जुन सिंह, तो क्या कहना। बहुत बहुत स्वागत आपका हमारे कार्यक्रम में डॉक्टर साहब।
Thank you.
कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। वायरल फ्लू की हमने बात की है। अक्सर हमने देखा है कि जो सर्दियां हैं वो कहीं ना कहीं फ्लू अक्सर हमको देखने को मिलता है सर्दियों में। तो क्या वजह हम इसको मान सकते हैं कि जो सर्दियां हैं उनमें खांसी, जुकाम, इस तरह के फ्लू ज़्यादातर देखने को मिलते हैं?
एक्चुअली जो सिंपल फ्लू है, खांसी जुकाम, यूजुअली तो सीजनल है, मतलब हर तीन महीने चार महीने बाद ये वापस आ जाता है।
बिल्कुल।
पर क्योंकि सर्दियों में थोड़ा सा इसका रेट थोड़ा सा कंपैरेटिवली बाकी सीज़न के मुकाबले ज़्यादा रहता है। उसका कारण ये है कि कुछ वायरसेस ऐसे हैं जो ठंड के टाइम पे ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं और हमारे गले में, मतलब हमारी बॉडी में वो रहते हैं एज अ कमेंसल, ठीक है।
जी। जी।
पर तो जैसे ही उनको ऑप्टिमम टेम्परेचर मिलता है, ठंडा टेम्परेचर, वो वहाँ पे ग्रो करना शुरू कर जाते हैं। उस वजह से सर्दियों में थोड़ा सा जो है फ्लू के जो केसेस हैं थोड़े बढ़ जाते हैं।
जी।
बट ऐसा नहीं है कि सर्दियों हर सीज़न में फ्लू आएगा, है ना।
जी।
हर तीन से चार महीने में जो भी ये फ्लू वाले वायरसेस हैं ये अपना डीएनए थोड़ा सा चेंज करते हैं।
बिल्कुल।
उसको हम बोलते हैं एंटीजेनिक ड्रिफ्ट। जैसे बाइक पे ड्रिफ्ट लगाते हैं ना फटाफट, तो इसी तरह से वायरस ड्रिफ्ट कर जाते हैं अपने आप को, थोड़ा सा अपना जेनेटिक मटेरियल चेंज करते हैं और वो रीइंफेक्ट कर देते हैं।
जी। जी, बिल्कुल। जी। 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 सरल भाषा में हम कहें तो कहीं ना कहीं ठंड कारण है।
ठंड बहुत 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 बड़ा कारण है।
जी। जी।
बेसिकली जो मैंने आपको बताया मोस्ट कॉमन जो वायरसेस हैं जैसे रेस्पिरेटरी सिंसिशियल वायरस है, वो हमारे गले में ही रहता है।
जी।
तो ठंड में जैसे बहुत कोई ठंडी चीज़ खा लेंगे या बहुत ज़्यादा एकदम ठंड लग जाएगी गले में, तो वो वायरस एकदम से एक्टिवेट हो जाता है, ग्रो करना शुरू कर देता है।
जी।
उसका ऑप्टिमम टेम्परेचर, उसका टेम्प उसकी नेचर ही ऐसी है कि वो ठंड में ग्रो करेगा।
जी।
तो इसलिए ठंड में थोड़े से केसेस ज़्यादा रहेंगे रहेंगे।
जी बिल्कुल। तो बचाव के बारे में भी हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ श्रेणियों की हम अगर बात करें तो बच्चे, बुजुर्ग और जो युवा हैं, तो ये तीन श्रेणियां हमने विभाजित की हैं कहीं ना कहीं।
फिर
तो ऐसे में हम क्या कहें कि कौन सी श्रेणी जो है ज़्यादा बिल्कुल संवेदनशील रहती है, जिन्हें ज़्यादा खतरा रहता है इन फ्लूज?
अब सबसे पहले मैम जो खतरा है, खतरा तो नहीं है, ठीक है।
जी।
मतलब ये हम सोचें कि फ्लू से बहुत ज़्यादा खतरा है तो ये बात सही नहीं है। पर ये बोलें कि बिल्कुल भी खतरा नहीं है, ये भी सही नहीं है।
जी।
मतलब थोड़ा खतरा हमेशा रहेगा ही रहेगा। तो जैसे आपने डिवाइड किया कि हम हम भी यूजुअली फ्लू केसेस को तीन ही पार्ट में, तीन ही कैटेगरी में डिवाइड कर लेते हैं, बच्चे और एक यंग एज ग्रुप और एक ओल्ड एज ग्रुप।
जी। जी। बिल्कुल।
तो अगर हम बच्चों की बात करें, क्योंकि सबसे इम्पोर्टेंट मेरे ख्याल बच्चे ज़्यादा हैं, अच्छा, बच्चों का क्योंकि ना इम्यून सिस्टम डेवलप हो रहा होता है, पूरी तरह से विकसित नहीं हुआ होता, तो उनको फ्लू जल्दी जल्दी हो जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
और उनमें हम देखेंगे तो साल में दो बार तीन बार वो फ्लू से इन्फेक्ट हो जाएंगे, सर्दियों में बहुत कॉमन रहेगा। पर बच्चों में रिकवरी भी बहुत जल्दी है, विद इन थ्री तीन से पाँच दिन के अंदर अंदर बच्चे रिकवर कर जाएंगे। तो पेरेंट्स के साथ बड़ी प्रॉब्लम आती है बच्चों में खास करके कि थोड़ा सा बच्चों को जैसे बुखार हो जाएगा या फ्लू होगा और डर जाएंगे, हॉस्पिटल जाएंगे। तो इसमें ना कुछ पेरेंट्स के लिए मतलब मैं एक मैसेज देना चाहूँगा कि नॉर्मली बच्चे को, बच्चों के साथ हमें किस तरह से कब हमें हॉस्पिटल लेके जाना है, कब हमें उसको घर पे ही हम मैनेज कर सकते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो बच्चों को चाहे किसी भी एज ग्रुप का बच्चा है, अप टू टेन ईयर, दस साल तक के बच्चों को हम अगर माने तो जो फ्लू है वो तीन से पाँच दिन में खुद ही ठीक हो जाएगा।
जी।
ठीक है, पहले दिन उसको सिम्टम आएंगे, दूसरे दिन थोड़े ज़्यादा रहेंगे, तीसरे दिन तक बच्चा हल्का हल्का रिकवरी शो करेगा। सिम्टम में खांसी हो सकती है, जुकाम होगा, बुखार हो सकती है, दर्दें हो सकती है शरीर में, ठंड लगना। तो इसमें मैं कई पेरेंट्स मैं देखता हूँ क्या करते हैं, केमिस्ट के पास चले जाएंगे, वहाँ से एंटीबायोटिक खरीदेंगे, वो खा लेंगे, या फटाफट हॉस्पिटल जाएंगे। ठीक है, हॉस्पिटल जा सकते हैं, बट नॉर्मल फ्लू को घर पे बिना दवाइयों के मैनेज किया जा सकता है। उसमें सिंपल है कि अगर छोटा बच्चा है तो अगर बुखार आ रहा है तो बुखार के लिए पैरासीटामोल दे सकते हैं, है ना, स्टीम ले सकते हैं।
जी।
स्टीम सबसे इंपॉर्टेंट है किसी भी फ्लू में, चाहे कोई भी एज ग्रुप है, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे ज़रूरी स्टीम है।
जी।
क्योंकि मैंने आपको बताया कि वायरस गले में है, यहाँ से एक्टिवेट हुआ, ठंड में एक्टिवेट होता है, तो स्टीम से गर्म स्टीम जाएगी, वो कहीं ना कहीं उसको काफ़ी हद तक कंट्रोल कर लेती है।
जी।
फिर उसके बाद आता है कि कब डॉक्टर के पास जाएं और कब घबराएं, खासकर बच्चों में। तो जैसे मैंने बताया, हर बच्चा अपने आप स्पॉन्टेनियस रिकवर कर जाएगा, पर अगर किसी को तेज़ बुखार आ रहा है कि आज बुखार सौ था, अगले दिन 102 आ रहा है, फिर 103 जा रहा है, तेज़ बुखार आ रहा है, तो वो एक अलार्म सिम्टम है।
बिल्कुल।
ऐसे केस में डॉक्टर के पास जाना ज़रूरी है। या फिर बच्चा बहुत सुस्त हो गया है। मोस्टली बच्चों में क्या होगा, जब भी फ्लू होगा, आपने बुखार आया, पैरासीटामोल दी, उसके बाद बच्चे एक्टिव हो जाएंगे, नॉर्मल रहेंगे।
बिल्कुल।
फिर जैसी थोड़ी छः आठ घंटे बाद फिर से दवाई का असर ख़त्म होगा, फ्लू का इफेक्ट शुरू होगा, फिर थोड़े से सुस्त हो जाएंगे, आप पैरासीटामोल दोगे फिर से ठीक हो जाएंगे। पर अगर बच्चा सुस्त है, आपको लग रहा है कि बिल्कुल एक्टिविटी उसने कम कर ली है, तेज़ बुखार आ रहा है, खाना पीना थोड़ा छोड़ दिया है, या फिर बहुत तेज़ी से सांस ले रहा है, या सांस फूल रही है बच्चे की, तो वो सीवियर हो गया है। नहीं तो वो कोई ऐसे पैनिक की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बच्चों को तो हर चार महीने में फ्लू होगा ही होगा और होना भी चाहिए, क्योंकि उससे उनका इम्यून सिस्टम बेसिकली फ्यूचर के लिए प्रिपेयर होता है, है ना।
जी।
उसके बाद जो दूसरा एज ग्रुप आएगा, जो हमारा अडल्ट एज ग्रुप है, उसमें कंपेरेटिवली जो फ्लू के सिम्टम्स हैं वो बहुत ज़्यादा नहीं रहेंगे।
जी।
बहुत माइल्ड जैसा हल्का सा गला ख़राब हो जाएगा, थोड़ी बहुत खांसी, सिर दर्द, हल्का बुखार आएगा, और वो भी तीन से पाँच दिन में खुद ही ठीक हो जाएगा।
जी।
अगर पाँच दिन से ज़्यादा, इसमें भी वही है, अगर पाँच दिन से ज़्यादा बुखार रह रहा है या फिर सिम्टम्स जो आपके सिम्टम्स हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, तो ये कुछ और हो सकता है, या फिर ये खत कुछ सीवियर सीवियरिटी की तरफ जा रहा है, तो आपको डरने की ज़रूरत है। नहीं तो जो हमारे युवा साथी है उनमें तो मेरे को नहीं लगता ज़्यादा पैनिक की ज़रूरत है।
सर, एक छोटा सा सवाल बीच में मैं आपसे करना चाहूँगी कि जो फ्लू की अगर हम बात कर रहे हैं तो एक फ्लू की अगर उम्र हम जानना चाहें, नॉर्मल जो सामान्य फ्लू है वो कितने दिन तक एक इंसान में रह सकता है?
हम्म। डिपेंड करता है वैसे, बट एवरेज हम मान के चलते हैं थ्री टू फाइव डेज, तीन से पाँच दिन में फ्लू जो सिम्टम्स हैं वो कम हो जाएंगे।
जी। जी।
पर जो खांसी है, खांसी परसिस्ट कर सकती है।
जी।
बच्चों में खांसी दो हफ्ते तक भी रह सकती है, पर वो यूजुअली ड्राई कफ होगी, सूखी खांसी होगी, बलगम बहुत कम आएगा, सुबह शाम थोड़ी सी बढ़ेगी। और बच्चों में एक और बड़ा इंपॉर्टेंट क्या होता है कि बच्चों की जो खांसी है, बच्चे कफ नहीं निकाल पाते, तो उनको क्या होगा कि खांसी आएगी आएगी, वो तब तक खांसते रहेंगे, वो वॉमिट कर देंगे, तो पेरेंट डर जाते हैं कि इसको उल्टियाँ लग गई।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल,
वो एक बेसिकली कफ निकालने का मैकेनिज्म है बच्चों में, ठीक है।
जी।
वो तब तक खांसेगा और एकदम जब तक बलगम नहीं निकलेगा वो खांसता चला जाएगा।
बिल्कुल।
दूसरा, बच्चे जैसे खेलेंगे, थोड़ा एक्सर्ट करेंगे तो उनको खांसी आ जाएगी, पर सांस नहीं फूलेगी, है ना, और ये धीरे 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 चली जाएगी।
जी।
दूसरा, एपिटाइट ठीक रहेगा, भूख सही से लगेगी, क्योंकि दूसरा इसके साथ हमें कंफ्यूज करती है खांसी, जो फ्लू के बाद खांसी परसिस्ट कर रही है, मैं बता रहा हूँ आपको दस दिन बारह दिन, ये कंफ्यूज करती है हमें कहीं ट्यूबरक्लोसिस के साथ कि टीबी तो नहीं होगी।
जी।
अब बहुत सारे लोग डर जाते हैं यार इतने दिन से खांसी है, तो टीबी के साथ में टीबी में क्या होगा, भूख खत्म हो जाएगी।
बिल्कुल, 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 बिल्कुल। जी।
खांसी के साथ साथ भूख बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट है। और टीबी के जो पेशेंट है उसको सिम्टम काफ़ी पहले से आने शुरू हो जाएंगे, थकान, भूख रहना, वजन कम होना, ये काफ़ी टाइम से शुरू हो जाएगा।
बिल्कुल, बिल्कुल।
खांसी जब आएगी तो तब तक वो काफ़ी ज़्यादा सीवियर डिजीज़ हो चुकी होगी।
जी, बिल्कुल। युवाओं की अब हम बात कर रहे थे।
युवाओं में तो मैं बताया ज़्यादा टेंशन मतलब डरने की ज़रूरत नहीं है, they have a उनका इम्यून सिस्टम अच्छा है।
जी। जी।
सबसे इम्पोर्टेंट हमारी है ओल्ड एज ग्रुप, खासकर जो 65 इयर्स अबव है या फिर जिनको कोई और डिजीज़ है, क्योंकि जैसे जैसे एज बढ़ती है कोई ना कोई बीमारी साथ चल पड़ती है, चाहे डायबिटीज़ है, चाहे हाई ब्लड प्रेशर है, चाहे किसी को अर्थराइटिस है, या फिर किसी को कोई किडनी कोई भी कोई प्रॉब्लम है, जो कोई भी कोई क्रॉनिक डिजीज़ है, वो आजकल हम देख रहे हैं कैंसर के केसेस बहुत हैं।
जी।
तो ये सब जो कैटेगरी है ये एक तरह से हम बोलते हैं इनका इम्यून सिस्टम वीक है।
बिल्कुल।
इन लोगों में जो फ्लू है वो कई बार घातक हो सकता है, ठीक है। उसमें घातक कैसे होगा फ्लू, हम जो नॉर्मल जिस फ्लू की हम बात कर रहे हैं वो हमारे, मैंने बताया ना, गला यहाँ तक रहेगा, उसको हम बोलते हैं अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक।
बिल्कुल, बिल्कुल।
जो इम्यून सिस्टम जिनका वीक है उसमें वो फ्लू ऐसा समझ लो आप लंग्स में चला जाएगा। एक बार जब फ्लू लंग्स में चला गया तो वो सीवियर हो गया, वहाँ पे पेशेंट की को सांस लेने में दिक्कत होने लगेगी और ज़्यादा बीमारी बढ़नी शुरू हो जाएगी। तो उस स्टेज पे उस उन पेशेंट्स में थोड़ा सा हमें सतर्क रहने की ज़रूरत है। तो जो ओल्ड एज वाले हैं, ओल्ड एज में जो आते हैं जिनका थोड़ा सा इम्यून सिस्टम वीक है, उनको थोड़ी सी मुझे लगता है प्रिकॉशन ज़्यादा लेनी चाहिए।
जी।
प्रिकॉशंस के तौर पे भी मैं तो ये कहूँगा कि ठंड से थोड़ा सा बचाव रखना ज़रूरी है।
बिल्कुल।
खास करके आप बुजुर्ग भी पहले बोलते थे कि गर्म सर जिसको बोलते हैं, वो सच में इफेक्टिव है कि आप हीटर वाले कमरे में बैठे हो, अचानक से बाहर चले गए, आपको ठंड लगेगी और वायरस एक्टिवेट हो जाएगा।
बिल्कुल।
तो इस तरह का जो बिहेवियर है वो थोड़ा सा अवॉइड करना है।
जी।
दूसरा मैं एक और बात बताना चाहूँगा कि अडल्ट इम्यूनाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे हम छोटे बच्चों को पोलियो की ड्रॉप्स पिला रहे हैं, छोटे बच्चों को टीकाकरण करते हैं, ऐसे ही अडल्ट एज जो 65 से ऊपर का हमारा एज ग्रुप है, उन लोगों के लिए फ्लू से बचने के लिए इम्यूनाइजेशन है, जो कि मुझे लगता है मुश्किल से एक या दो परसेंट लोग कराते होंगे। वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जितने भी लोग किसी ना किसी बीमारी से, जैसे डायबिटीज़ से, ब्लड प्रेशर से या 65 अबव हैं, उन लोगों को इम्यूनाइजेशन करानी ज़रूरी है। जो हमारा इम्यूनाइजेशन का शेड्यूल है वो हम बेसिकली निमोनिया और इन्फ्लुएंजा के लिए करते हैं।
बिल्कुल। जी।
तो निमोनिया के लिए हम पाँच साल में एक बार इम्यूनाइज करते हैं। उससे क्या है कि सपोज़ किसी को फ्लू हुआ, तो मैंने बताया जब फ्लू लंग्स में चला जाएगा तो वो निमोनिया बन जाएगा, वहाँ पे बैक्टीरिया भी साथ में एक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है, तो पेशेंट बहुत ज़्यादा सीरियस हो जाएगा।
बिल्कुल। जी।
पर अगर वो इम्यूनाइज है तो उसको फ्लू होगा, ऐसा नहीं है फ्लू नहीं होगा, फ्लू होगा पर उसके सिम्टम ज़्यादा नहीं होंगे, वो ज़्यादा खतरनाक नहीं होगा।
जी।
उसी तरह से इन्फ्लुएंजा, इन्फ्लुएंजा हम रिकमेंड करते हैं कि एवरी ईयर, हर साल लगा लो, तो जब भी छोटा मोटा वायरस आएगा, सीजनल आएगा, तो उसको ज़्यादा दिक्कत नहीं करेगा।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। और डॉक्टर साहब बिल्कुल सही आपने यहाँ पर जानकारी दी है। तो हमारे दर्शकों को भी मैं बता दूं कि जैसा डॉक्टर साहब ने बताया कि जो बच्चे हैं उनमें यदि फ्लू होता है तो आप ज़्यादा घबराएं नहीं, पैनिक ना करें, या आपको बच्चे का जो बिहेवियर है वो कहीं ना कहीं स्टडी करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। जिस तरह बच्चा डॉक्टर साहब ने बताया कि बच्चे यदि ज़्यादा दिनों तक सुस्त रहते हैं या फिर वो कुछ खाते पीते नहीं हैं, तो ऐसी स्थिति में आप बिल्कुल, बिल्कुल तेज़ बुखार है, बिल्कुल, तो ऐसी स्थिति में आप डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं, अन्यथा आप घर पर रहकर ही जो बच्चा है आपका कुछ दिनों में बिल्कुल ठीक हो जाएगा।
या हाई ग्रेड फीवर, तेज़ बुखार, सबसे इंपॉर्टेंट तेज़ बुखार आ रहा है।
तो दूसरी तरफ डॉक्टर साहब ने बात की थी जो साठ वर्ष से अधिक आयु के लोग हैं उनके टीकाकरण की आपने यहाँ पर बात की है, तो ये बेहद बहुत क्या कहते हैं लाभप्रद जो जानकारी है वो हमारे युवा और साथ ही साथ जो बुजुर्ग हैं उनके लिए भी है। युवाओं के लिए इसलिए क्योंकि उनके घर में भी कोई ना कोई ऐसा व्यक्ति ज़रूर होगा जो साठ वर्ष से अधिक आयु का होगा, तो ऐसे में यदि उनका टीकाकरण हो जाता है जिस तरह डॉक्टर साहब ने बताया, तो वो कहीं ना कहीं इस तरह के फ्लू से बचे रहेंगे। बिल्कुल जी।
बिल्कुल बिल्कुल। दूसरा एक और ग्रुप आता है जिनको लंग्स की बीमारी है, जैसे अस्थमा है या कोई और I L D interstitial lung disease बोलते हैं, किसी प्रकार की जिनको लंग्स की बीमारी है, उन लोगों में भी फ्लू थोड़ा सा आ, मैं बोल सकता हूँ कि थोड़ा सा सीरियस हो जाता है, क्योंकि उनको उनका रेस्पिरेटरी सिस्टम वैसे ही वीक है, तो थोड़ा इन्फेक्शन होती है तो उनको सांस लेने में दिक्कत आनी शुरू हो जाती है।
जी। जी। जी।
उन लोगों के लिए भी थर्टी ईयर्स के ऊपर भी इम्यूनाइजेशन इफेक्टिव है।
जी।
एक हम 65 से ऊपर और दूसरा जिनको रेस्पिरेटरी इलनेसेस हैं उनको हम यंग एज में भी इम्यूनाइज कर सकते हैं।
उनका क्या तरीका रहता है, किस तरह से किया जाता है?
इम्यूनाइजेशन का वही शेड्यूल है, फाइव ईयरली निमोनिया लगती है और ईयरली इन्फ्लुएंजा लगती है।
जी, तो अब बात बचाव की कर लेते हैं, तो यदि जो पहले किसी बीमारी से ग्रसित हैं तो उनको किस तरह की सावधानियां बरतनी चाहिए, और साथ ही साथ सर्दियों की हम बात कर रहे हैं तो सर्दियों में किस तरह के परहेज किए जा सकते हैं फ्लू से बचाव के लिए?
मैम फ्लू से बच्चा मतलब सर चलो सर्दियों में कुछ एक्स्ट्रा हम कर सकते हैं, बट एक यूनिवर्सल जो प्रिकॉशन हमें लेनी चाहिए जिससे काफ़ी हद तक हम थोड़ा सा प्रिवेंट कर सकते हैं।
जी।
सबसे इम्पॉर्टेंट है हैंड हाइजीन, है ना।
जी।
हैंड हाइजीन में हमें जब भी कुछ खाना है तो हमें हाथ धोने हैं।
जी। बिल्कुल।
दूसरा उसके साथ साथ मुंह में कभी कुछ नहीं डालना। कुछ लोग हैं मुंह में पेन डालेंगे या उंगली डाल देते हैं, कुछ भी चीज़ मुंह में डालते हैं, तो वो हमें अवॉइड करना है।
जी। जी।
अब बच्चों में फ्लू इसलिए ज़्यादा है क्योंकि बच्चा जब छोटा होता है कुछ भी मुंह में डालता है, है ना, तो इसलिए बच्चों में फ्लू हमें ज़्यादा मिलेगा।
बिल्कुल, बिल्कुल।
पर अडल्ट भी मैं कहीं देखता हूँ मुंह में पेन डाल के रखते हैं, चश्मा होगा चश्मा मुंह में डाल लें, कुछ भी चीज़ तो मुंह में नहीं डालना है।
जी। जी।
खाना जब भी खाना है हाथ धो के खाना है। दूसरा पानी, पानी साफ़ होना चाहिए, ठीक है, ऐसे नहीं गंदा पानी कहीं से नलके से पानी पी लिया।
जी।
आपको सोर्स पानी का और पता होना चाहिए कि फिल्टर्ड है वाटर के नहीं है। अच्छा आजकल क्या है, आजकल पानी बहुत ठंडा है, तो बहुत ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए। बहुत ठंडे पानी पीने से भी गला ख़राब हो सकता है, है ना।
जी।
उसका भी वही रीज़न है, वही रेस्पिरेटरी सिंसिटियल वायरस, उसको वो एक ठंड, उसको ठंड चाहिए, तो इसलिए पानी भी थोड़ा सा सील गर्म पानी।
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल।
अच्छा बहुत तेज़ गर्म पानी भी नहीं पीना कि तक गर्म गर्म पानी तेज़। अच्छा कुछ लोग प्रिवेंशन के लिए काढ़ा बड़ा यूज़ करते हैं, तो काढ़ा प्रिवेंशन के लिए नहीं है कि आप सोचो जी मैं काढ़ा पी लेता हूँ, रोज़ काढ़ा पीऊँगा तो मुझे जुकाम नहीं होगा, ऐसा नहीं है।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
क्योंकि बहुत पेशेंट हमारे पास आते हैं वो फेरेंज गला जला लेते हैं अपना गर्म गर्म काढ़ा पी के, उनकी वॉइस चेंजेस हो जाते हैं, इतना ज़्यादा काढ़ा पी लेते हैं, ठीक है, उनको पाइल्स हो जाती है कुछ पेशेंट को, इतना काढ़ा पी लेते हैं। तो काढ़ा यूज़ कर सकते हैं आप एक लिमिटेड अमाउंट में जब फ्लू वाले सिम्टम्स हैं, एक बार शाम को, है ना।
जी। जी।
और उससे इम्पॉर्टेंट है स्टीम, स्टीम सबसे इम्पॉर्टेंट है, है ना।
स्टीम। जी। तो सौ बात की एक बात है कि कोई भी फ्लू हो स्टीम ज़रूर लें।
सब स्टीम ज़रूर है, चाहे और कोई भी एज ग्रुप है, चाहे बुजुर्ग है, चाहे युवा है, चाहे बच्चा है, है ना।
जी बिल्कुल। जी, कोई भी। जी जी बिल्कुल।
और एंटीबायोटिक बिना डॉक्टर के नहीं, केमिस्ट के जाके एंटीबायोटिक नहीं खरीदनी।
जी। जी बिल्कुल। अगला सवाल दवाइयों से संबंधित ही आपसे रहने वाला था कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो दवाइयों पर ज़्यादा निर्भर रहते हैं, फ्लू का पहला दिन शुरू होता है तो पहले दिन से ही दवाई खाना शुरू कर देते हैं, तो क्या ये सही है कि शुरुआती दौर से ही आप दवाई लें, वो भी बिना डॉक्टरी सलाह के?
आ, मेरे हिसाब से मेडिसिन का एक टाइम पे रोल आएगा कि अगर पेशेंट को बहुत ज़्यादा दर्दें हो रही हैं या गले में बहुत पेन है या फिर नाक बिल्कुल बंद है या फिर बुखार आ रहा है, तब मेडिसिन स्टार्ट कर सकते हैं।
जी।
पर अगर फ्लू के सिम्टम हैं पर टॉलरेट हो रहे हैं तो अवॉइड कर सकते हैं।
जी। जी।
बच्चों में मुझे लगता है कि हमें पैरासीटामोल हम यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि उससे क्या होगा, बच्चे के सिम्टम्स तुरंत ठीक हो जाएंगे और वो फिर अपनी रूटीन एक्टिविटी करता रहेगा।
जी। जी। कहीं ना कहीं क्षमता अगर हम बच्चों की देखें तो वो भी थोड़ी सी कम रहेगी टॉलरेंस की।
हाँ, एक्चुअली बच्चे क्या होते हैं, जैसे अब हम हैं, जैसे बहुत छोटा बच्चा होगा ना, अब एक ऐसी एग्जांपल दूँ, अगर आप अपनी नाक में उंगली डालो आप डाल सकते हो, छोटा बच्चा नहीं डाल सकता।
बिल्कुल, बिल्कुल,
उसके जो नॉस्ट्रिल्स हैं, कुछ रेस्पिरेटरी ट्रैक है, वो भी छोटा है, तो उसमें जब कंजेशन होगी तो वो एकदम कंजेस्ट हो जाएगा, तो बच्चों में सिम्टम एकदम आएंगे।
बिल्कुल, बिल्कुल।
हम लोग उसको टॉलरेट कर सकते हैं, बच्चों को टॉलरेट करना टफ है, पर अगेन वही है, स्टीम सबसे बेस्ट है, है ना।
जी, जी,
पर फिर भी बच्चों में वार्निंग साइंस हर पेरेंट्स को पता होने चाहिए।
बिल्कुल,
और सबसे इंपॉर्टेंट वार्निंग साइन आज भी हाई ग्रेड फीवर, लिथार्जी, भूख मतलब थकान रहना, और तीसरा सांस तेज तेज लेना।
बिल्कुल, जी, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो डॉक्टर के पास जाना बहुत ज़रूरी है, उसको डिले भी नहीं करना चाहिए।
तो जी, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल,
अगर बच्चों में हम डिले करें तो बहुत सीरियस इन्फेक्शन हो जाती है।
बिल्कुल, बिल्कुल। तो आ, हमारे दर्शकों को भी ये जानना बेहद ज़रूरी है कि यदि ऐसा होता है तो डॉक्टरी सलाह लेना बेहद ज़रूरी है। हमारे दर्शकों को ये भी बता दूं कि डॉक्टर साहब राजधानी शिमला के रिपन अस्पताल में मेडिसिन स्पेशलिस्ट हैं, तो यदि आप राजधानी शिमला के आसपास रहते हैं तो वहाँ जाकर भी आप इनसे आ, किसी भी तरह की दवाइयों से संबंधित जानकारी ले सकते हैं। तो डॉक्टर साहब, अब बात कर लेते हैं कोरोना संकट काल की, क्योंकि बहुत मुश्किलों से हमारा देश प्रदेश उभरा है कोरोना संकट से, और हालांकि टीकाकरण हो चुका है लगभग और अभी भी चल रहा है, लेकिन फिर भी यदि कोरोना और सामान्य फ्लू को हम डिफ्रेंशिएट करें या फिर कुछ लोग इसको कोरोना समझ लेते हैं, तो ऐसी स्थिति में क्या कर सकते हैं?
हम्म। चलो आ, अगर जैसे कोरोना समझना तो कोरोना समझना तो चलो कोई ऐसी बात नहीं है, पर जो आपने कहा कि डिफ्रेंशिएट कैसे करें कि कोरोना है या नॉर्मल फ्लू है, तो ऐसा तो ऐसे कोई पैरामीटर नहीं है कि, कि आप उसको डिफ्रेंशिएट कर सको, क्योंकि कोरोना बिल्कुल फ्लू की तरह आएगा, ठीक है, सिंपल फ्लू की तरह।
जी, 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 जी,
कोरोना में दो या तीन सिम्टम ऐसे हैं जो आपको नॉर्मल फ्लू में नहीं मिलेंगे।
जी,
सबसे इंपॉर्टेंट है कोरोना में बॉडी एक्स, ठीक है, कोरोना में दर्द शरीर में ज़्यादा रहेंगी, ठीक है।
जी, जी,
दूसरा, कोरोना में जो फीवर आएगा ना, वो राइगर्स के साथ आएगा।
जी,
राइगर्स को कैसे समझेंगे, जैसे ये बाल खड़े हो जाते हैं ना ठंड से, इस तरह का उनको तो फीवर के साथ मरीज का लगेगा कुछ झंझनाहट है शरीर में।
जी, बिल्कुल, जी,
और तीसरा जो इम्पोर्टेंट आएगा कोरोना के साथ कि कोरोना में गले में जो है एक तीखी दर्द होएगी, है ना, ऐसा लगेगा कि कहीं कुछ अलग सा चुभ रहा है, बस ऐसा, बाकी कोई डिफरेंस नहीं है, है ना।
जी, जी,
और अब तो खैर हम सब इम्यूनाइज्ड हैं और तीन वेव्स ऑलमोस्ट निकल चुकी हैं, तो मेरे पास ओपीडी में डेली बहुत केसेस आते हैं, हम टेस्ट कराते हैं रैंडमली तो पॉजिटिव निकलते हैं, बट they are very बहुत माइल्ड सिम्टम्स है।
बिल्कुल, जी,
अब कोरोना के सीवियर सिम्टम्स पिछले दो महीने, तीन महीने, चार महीने में तो मैंने भी नहीं देखा कोई पेशेंट, तो इसलिए डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, है ना।
बिल्कुल, जी, जी,
जो बोलते हैं जी ये वेरिएंट वो वेरिएंट, तो मैंने आपको बताया ना वायरस ड्रिफ्ट कर लेता है, एंटीजेनिक ड्रिफ्ट है, तो या वायरस अपना डीएनए थोड़ा सा चेंज कर लेगा, नए वेरिएंट्स आते जाएंगे, बट अब पैनिक करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है।
जी, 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 बिल्कुल। कहीं ना कहीं थोड़ा सा परहेज़ बिल्कुल ज़रूरी है।
फ्लू से भी बचाव के लिए और कोविड से भी बचाव के लिए?
ये मैसेज कर, हाँ एक जो हम कर सकते हैं कि अगर मुझे फ्लू हुआ है तो मैं मास्क लगा लूँ ताकि मैं दूसरों को इन्फेक्ट ना करूँ, ये हम बिहेवियर कर सकते हैं।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल। इन्फेक्ट ना बिल्कुल।
पहले तो था कि चलो सबने मास्क लगाने हैं, अब ऐसा कर सकते हैं कि जो खुद इन्फेक्टेड है वो मास्क लगा ले। कई कंट्रीज आप जापान में देखते होंगे कि पहले भी कुछ लोग सफ़र कर रहे हैं तो मास्क लगा के कर रहे हैं, वो लोग वही होते हैं जिनको फ्लू होता है, वहाँ पे वो उनकी हैबिट ही ऐसी है कि अगर मेरे फ्लू हो गया पब्लिक प्लेस में जाना, वो खुद ही मास्क लगा लेंगे ताकि दूसरों को इन्फेक्ट ना करें, है ना।
जी, जी, बिल्कुल। जी। जी। बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। तो जी, बिल्कुल।
बाकी तो और कुछ ज़्यादा नहीं कर सकते।
बिल्कुल, बिल्कुल। और अ, ये जो मास्क वाली आपने बात कही है, कहीं न कहीं से आपका खुद का बचाव होगा, साथ ही साथ सामने वाले का भी बचाव होगा।
हाँ मैं वही बता रहा हूँ, मास्क जो इन्फेक्टेड है उसको मास्क लगाना ज़्यादा ज़रूरी है, है ना।
जी।
और सिंपल थ्री लेयर मास्क, है ना।
जी। जी, बिल्कुल। अब बात सर्दियों की एक बार फिर से करेंगे। अ, सर्दियों में अक्सर धूल-मिट्टी जो है ज़्यादा सूखापन, रूखापन देखने को मिलता है, तो ऐसे में धूल-मिट्टी कितना जो है इन्फ्लुएंस कर सकती है उस फ्लू को आपके ऊपर अटैक करने के लिए?
हाँ, सर्दियों में ना बेसिकली धूल मिट्टी का ड्राइनेस को हम कह सकते हैं, ड्राइनेस बहुत ज़रूर हो जाती है क्योंकि बारिश इतनी ज़्यादा नहीं होती, बर्फ़ अभी तक नहीं गिरी है, बहुत टाइम कब से बारिश, अभी थोड़ी सी बारिश हुई, बाकी ड्राइनेस बहुत है।
जी, बिल्कुल, बिल्कुल। जी।
तो ड्राइनेस में भी फ्लू के सिम्टम्स या फ्लू होने के खतरा बहुत रहता है।
जी।
तो मोस्टली छोटे बच्चे हैं घर में, तो घर पे हीटर भी बहुत यूज़ होते हैं, तो या हमें ना या तो ह्यूमिडिफायर आते हैं उनको यूज़ कर सकते हैं, तो जो नमी बना के रखें रूम्स में, नहीं भी कर सकते हैं तो सिंपल गैस पे गर्म पानी उबाल के उससे भाप उठती रहेगी, है ना।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी। जी।
तो घर पे गर्म पानी का पतीला उठा के थोड़ी देर रूम में रख लिया, उससे ह्यूमिडिफिकेशन हो जाती है, तो वो काफ़ी हद तक प्रिवेंटिव थेरेपी की तरह काम करता है।
जी। जी।
और रही बात धूल मिट्टी की, तो धूल मिट्टी ज़्यादातर उनको अफेक्ट करती है जो एलर्जिक है, जिनको धूल से एलर्जी है, है ना।
जी। जी।
वह नॉर्मल बंद को भी कर सकती है, पर जो एलर्जिक लोग हैं उनको धूल मिट्टी से बचाव रखना ज़्यादा ज़रूरी है, खासकर जिनको अस्थमा है या फिर कोई और लंग्स के डिजीज़ हैं, तो उसको बचाव के लिए तो अगेन फिर से मास्क किया जाता है।
जी। जी। जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
और दूसरा जो कंस्ट्रक्शन साइट्स हैं, मतलब लोगों को इतना अवेयर होना चाहिए कि अगर आसपास कहीं कंस्ट्रक्शन हो रही है तो water sprinkling should be there, पानी छिड़कना चाहिए जैसे धूल मिट्टी का काम हो रहा है। आप सड़क का कहीं का सड़क बन रही है तो वो गवर्नमेंट की गाइडलाइंस है कि sprinkling water should be sprinkled, पर ये लोग नहीं करते हैं।
जी, बिल्कुल।
तो पीपल लोग लोगों में इतनी अवेयरनेस होनी चाहिए कि वो उनको बोल दें कि भाई ठीक है आप पानी छिड़को ताकि धूल मिट्टी थोड़ी कम हो जाए।
जी, बिल्कुल। बिल्कुल। गर्म पानी की आपने बात की है, तो अक्सर जो लोग हैं सर्दियों में गर्म पानी पीना ज़्यादा वो करते हैं कि सुबह भी गर्म, शाम को भी गर्म, तो ये कितना फ़ायदेमंद हो सकता है फ्लू से बचाव के लिए?
ल्यूक वार्म जिसको हम सील गर्म कहते हैं, हाँ तेज़ गर्म पानी नहीं पीना चाहिए, बहुत ठंडा एकदम नलके से पानी आए वो भी नहीं पीना चाहिए, क्योंकि अचानक से जैसे ठंडा पानी पियेंगे फिर से गला ख़राब हो सकता है।
जी। सील गर्म। जी। जी।
और रीज़न मैंने आपको बताया, रीज़न एक ही है, है ना, मेरी समझ से रीज़न रेस्पिरेटरी सिंशिटल वायरस है जो गले में बैठा है।
जी। जी।
आप कुछ भी ठंडी चीज़ करोगे और वो आपको, कुछ लोग होते हैं सेंसिटिव भी होते हैं, कुछ बच्चे होते हैं उनको टॉन्सिल्स एकदम एनलार्ज हो जाते हैं, वो अलग इश्यूज है।
जी।
पर ल्यूकवार्म वाटर हमें प्रेफरेबली मतलब हमें मतलब सील गर्म पानी ही पीना चाहिए, खास करके जब बहुत ज़्यादा ठंड है।
बिल्कुल, बिल्कुल। एंटीबायोटिक की अ, भी आपने बात की कि एंटीबायोटिक जो है बहुत अ, लोग जो लेते हैं, तो क्या एंटीबायोटिक लेना घातक सिद्ध हो सकता है?
मैम घातक नहीं हो सकता। एंटीबायोटिक की प्रॉब्लम कहाँ है? एंटीबायोटिक का मिसयूज़ बहुत है।
जी।
लोग केमिस्ट के पास जाएँगे कि जी बुखार है, दो दिन की दवाई दे दो। केमिस्ट क्या करेगा, उनको दो दिन के लिए एंटीबायोटिक दे देगा। कोई एक दिन खाएगा, क्योंकि मैंने आपको बताया ना फ्लू तीसरे दिन ठीक हो जाएगा।
बिल्कुल।
तो आज मुझे फ्लू हुआ, शाम को हुआ, फिर सुबह मैं चला गया चल दवाई ले लेता हूँ, या सुबह ऑफिस था, शाम को सेकंड डे मैंने बताया सिम्टम और ज़्यादा होंगे, तो बंदा सेकंड डे जाएगा दवाई ले लेगा, वो सेकंड डे दवाई खाएगा, थर्ड डे मैं बताया रिकवरी शुरू हो जाएगी, उसको लगा यार मैं तो ठीक हो गया, तो एक दिन दो दिन एंटीबायोटिक खाएगा।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
वो बहुत ज़्यादा नुकसान है फ्यूचर के लिए।
जी।
उससे क्या होता है, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस डेवलप होती है। रेजिस्टेंस क्या है कि जो एंटीबायोटिक आज आप इस्तेमाल कर रहे हो किसी बीमारी के लिए, वो कुछ समय बाद उसका असर खत्म हो जाएगा। जैसे सेप्ट्रान थी, पहले क्या था लेफ्ट एंड राइट, किसी को गला खराब है सेप्ट्रान खा लो, हर कोई सेप्ट्रान खिलाता था। हमें, मुझे याद है मैं स्कूल में था तब मेडिकल कॉलेज भी नहीं गया था, मेरा गला खराब हुआ तो पड़ोस की आंटी सेप्ट्रान ला के दे दी कि ये खा ले। मुझे भी लगा यार सेप्ट्रान से गला ठीक हो जाता है, पर अब समझ आया कि दैट इज़ वो एंटीबायोटिक है।
जी।
तो हमने देखा सेप्ट्रान एक टाइम पे बहुत इफेक्टिव थी, फिर टाइम ऐसा आया वो असर ही नहीं करती थी।
जी।
तो इसीलिए एंटीबायोटिक हमेशा डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बिना नहीं लेनी चाहिए।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब तमाम जानकारी के लिए, और मुझे पूरा विश्वास है कि लोगों को ये जानकारी बेहद पसंद आई होगी और उनके लिए बेहद लाभप्रद ये जानकारी रहेगी। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो ये थे डॉक्टर अर्जुन सिंह, जिन्होंने तमाम जानकारियां दी वायरल फ्लू को लेकर के। यदि आपने ये शो अभी देखना शुरू किया है तो आप हमारे social media platforms DD news Himachal, Facebook DD news Himachal, YouTube और DD News Himachal के ट्विटर पेज पर जाकर भी ये कार्यक्रम आप देख सकते हैं। और उम्मीद यही करती हूँ कि इस जानकारी से कहीं ना कहीं आप इन सर्दियों में फ्लू से ज़रूर बचे रहेंगे। तो फिलहाल के लिए इतना ही, आपसे फिर होगी मुलाकात नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।